हेलो एब्रीवन आज की क्लास में हम स्टार्ट करेंगे एसिलेशन ओफ ए बोडी स्लाइडिंग डाउन ओन एन इंक्लाइंड प्लेंड प्लेंग है जैसे यह हमने एक फ्लोर ले लिया है होरिजेंटल सर्फेस है इसके साथ हमने एक और सर्फेस लगा दिया जो होरिजेंटल सर्फेस के साथ एक पर्टिकुलर एंगल ठिटा पर इंक्लाइंड है अब इस इंक्लाइंड सर्फेस के ऊपर हमने एक बोडी को पुट कर दिया माले एक ब्लोक पुट कर दिया जिसका मास है एम यहाँ पर M है mass of block या body mass of block या फिर mass of body कोई भी word हम यूज़ कर सकते हैं अब हमें बता है कि अर्थ का जो center होता है कोई भी object अर्थ पर चाहे कहीं पर भी हो उसका weight कहाँ पर होगा toward its center center की तरफ तो यहाँ पर जो यह हो गए इसका center of gravity point अब इसका mass M है mass M है तो weight कितना होगा M, G और वो कहाँ पर होगा toward the center of gravity toward the center of gravity means बिल्कुल सीधा नीचे की तरफ तो यह होगा toward the center of gravity इसका weight होगा जिसको हम represent कर देंगे M, G से अब इस weight ने means यह जो block रखा हुआ है वो इस surface के उपर रखा हुआ है यह surface इसके उपर एक normal reaction लगाएगा normal reaction और उस normal reaction की direction होगी upward direction में और normal reaction को हम represent कर देंगे R से अब normal reaction तो होगा upward direction में weight है उसने normal reaction के साथ कितना angle बनाया और कौन सा component होगा उसका normal reaction को balance करने के लिए तो यहाँ पर यह angle भी कितना होगा theta अब यह angle theta क्यों होगा इसका logic समझते हैं देखो जो normal है यह normal है R normal reaction R यह इस inclined surface पर कितना angle बना रही है 90 degree का angle बना रही है means जो यह R हमने लिया है यहाँ पर R ने कितना angle बना है 90 degree का और जो यह weight है यह downward में act कर रहा है इस तरह से mg और इस weight का normal reaction के बिल्कुल इस तरह से opposite direction normal reaction के बिल्कुल opposite direction में weight का एक component होगा जो अब हम निकाल लेंगे कितना होगा ठीक है तो अब यह 90 का है तो यह angle भी कितना होगा 90 degree क्योंकि एक straight line बन गई नहीं तो यह भी angle कितना होगा 90 degree का होगा अब इसको निचे की तरफ मिला दो तो यह कितना बन गया यहां पे 90 degree यह 90 है यह theta तो यह जो एक triangle बन गई ट्रेंगल के तिनो एंगल का सम होगा 180 degree तो यहां पे कितना है 90 plus theta और इसको माल लो angle 1 तो plus angle 1 तो यहां पे कितना बच गया 180 minus 90 minus theta is equal to angle 1 कितना बच आ 90 minus theta तो यह जो angle 1 है वो कितना आ गया 90 minus theta यह angle आ गया 90 minus theta अब यह angle 90 है तो यह पूरा कितना होगा यह भी 90 होगा क्योंकि यह straight line है यह angle 90 है तो यह पूरा भी कितना होगा 90 होगा बट इसमें से आदा हमने बता दिया कितना है 90 minus theta तो यह कितना बच जाएगा जब यह पूरा 90 है और इसमें से यह 90 minus theta तो बच जाएगा 90-90-θ, कितना हो गया, θ, तो इस तरह से ये एंगल कितना आ गया है, θ आ गया है, अगर समझ में नहीं है, तो दो बारा से इस फिगर को समझ लेना, अब ये जो weight है, mg, इसने इसके साथ कितना component बनाया है, हमने बताया था प्रिवेस वीडियो में, कि जो angle बनाता, weight जिसके साथ angle बनाएगा, वो क्या component होगा, उसके साथ कोस थीटा, और ये हम सेकंड यूनिट में भी पढ़ चुके है, कि जिसके साथ angle थीटा बन रहा होगा, उस line के साथ कौन सा angle बनेगा हमें सा कोस थीटा, और उस line के perpendicular में, कोस थीटा वाली line के perpendicular में कौन सा component आएगा, sin थीटा, तो य यहाँ पर दो component होगे, देखो, अब जो यह weight यहाँ पर रखा हुआ है, mg weight है, इस block का, जो block रखा हो, उसका weight mg है, और mg का weight दो direction में split हो जाता है, एक component तो है mg कोस थीटा, जो normal reaction को balance कर देता है, means mg कोस थीटा की वज़े से body है, उसके अंदर कोई acceleration नहीं होगा, वो नीचे की तरफ slide नहीं करेगी, बट इस weight का, जो mg sin theta उसका काम का है, बोड़ी को नीचे की तरफ slide करवाना, तो mg sin theta की वज़े से body नीचे की तरफ आएगे, अब बोड़ी के अंदर movement आ गई, movement आते ही, यहाँ पर क्या जाएगा, एक force of friction, जिसको हम represent करेंगे small f से, जरूरी नहीं है, force of friction को हम यहाँ पर दिखाए, force of friction को यहाँ पर दिखा दो, force of friction f, actual में यह force of friction यहाँ पर लग रहा है, surface के उपर, यह सिर्फ हमने represent गया, यहाँ से और यहाँ से कहीं से भी हम represent कर सकते हैं, force of friction को, ठीके तो यहाँ पर यह force of friction आ गया f, अब force of friction आपोजिट डारेक्शन में ह acceleration हो रहा है इस direction में Mg sinθ की direction में means जो Mg sinθ की वज़े से इस body पर force लग रहा है वो force of friction से क्या है जाता है यह तो हो गया R is equal to Mg cosθ और यहाँ पर हमने लिख दिया कि जो Mg sinθ वाला component है यह यह greater than force of friction से इसलिए body में acceleration आएगा in the downward direction अब इस पर हम net force देखेंगे कि इस block पर दो forces लग रहें Mg sinθ डावनवर्ड में force of friction इसे opposite direction में तो इसमें acceleration हुआ तो इसका मतलब हम इस पर अब net force निकालेंगे net force own body of mass M net force कितना होगा इसके उपर net force को हम represent कर लेते capital F से और वो net force यह capital F की value कितनी होगी देखो Mg sinθ बड़ा है क्योंकि acceleration हो रहा body में downward direction में तो means Mg sinθ बड़ा component है और उसमें से हम subtract कर देंगे force of friction को ठीक है अब according to Newton's second law force का formula क्या होता mass into acceleration in the body तो यहाँ पर आ जाएगा Mg sinθ beta minus F अब इसको माननो equation 2 अब we know that अब हमें बता है कि जो force of friction है उसका formula क्या होता अगर body motion में है क्योंकि अब body के अंदर acceleration है तो यहाँ पर force of friction का formula क्या आ जाएगा μ के आर यह कहां से आया वैसे तो हम previous lecture में पढ़ जुके फिर भी हम यहाँ पर देखेंगे कि जो force of friction है directly proportional होता normal reaction के यह कहां से आया law of friction में हम पढ़ जुके हैं कि जो force of friction है वो directly proportional होगा normal reaction के तो यहाँ पर जब हम proportionality का sample हटाएगे तो coefficient of friction आएगा और कौन सा coefficient of friction अब body के अंदर acceleration है तो kinetic force of friction का coefficient आ गया है f mu के r using equation 1 equation 1 का use करके r की जगे हम क्या रख देंगे mg cos of theta तो यह आगे force of friction की value अब इस force of friction की value को हम second equation में use करेंगे using this value in equation 2 equation 2 में रखेंगे तो यहाँ पर क्या आएगा m a is equal to mg sin theta और minus f minus f की जगे पुट करेंगे mu के mg cos theta यहाँ पर हमने force of friction की value पुट कर दी यहाँ से उठा के अब दोनों साइट से क्या cancel हो रहा है m cancel हो गया दोनों साइट से हमने क्या cancel कर दिया m cancel कर दिया तो यहाँ पर acceleration की value कितने आ गई acceleration is equal to g sin theta minus mu के g cos theta तो यहाँ से g common ले सकते हम तो अंदर बच गया sin theta minus mu के cos theta और g को हमने बाहर ले लिया तो यह आ गया इस body में acceleration का formula कि जब body inclined plane पर रखे हुए है और वो slide कर रहे है निचे की तरफ निचे की तरफ जब वो slide करेगी तो उसमें acceleration इतना आएगा अब इसके value कैसे calculate करेगे जैसे numericals के अंदर theta की value दे देंगे कि theta इतना है तो theta हो जाएगा mu k की value दे देंगे और g की value हमें पता ही है तो acceleration in the body निकल जाएगा तो यह खा कि body जब भी हमें inclined plane पर रखे तो निचे की तरफ accelerate करती है निचे की तरफ गिरना सुरू हो जाती है और कितने acceleration से गिरेगी इतने acceleration से गिरेगी अब हम देखते है इसका next type, next topic के अंदर next topic है work done in sliding एक body over a horizontal rough surface horizontal rough surface के उपर work done कितना करना पढ़ते है एक body को slide करने में तो हमने मान लिया यह हमारे पास एक rough surface है इस पर एक block रखा हुआ है जिसका mass m है mass of body mass of body जो body यहाँ पे रखिए जो block यहाँ पे रखा हुआ उसका mass है m अब mass m है तो इसके center of gravity से जो इसका weight होगा वो downward direction में होगा mg और weight तो downward direction में होगा earth की वज़े से उपर से यह जो supporting surface floor है या table जो भी है इसने इसके उपर एक normal reaction दी इसके बिल्कुल opposite direction में जिसको हम represent करेंगे r और जो किसके equal होगा mg के equal अब इस body को move करने के लिए हमने इसके उपर एक force apply किया f तो यहाँ पर f क्या है applied force applied force तो जैसे ही हम force apply करेंगे और माल लिया यह body move करना start करगी सुरू में तो क्या होगा जब हम थोड़ा सा force apply करेंगे static friction आएगा body move ही नहीं करेंगे फिर धीरे धीरे हम force को increase करते जाएगे अब हमें बता है कि इतने force पर body move करना start करगी तो फिर next time पर हम क्या करेंगे उतना ही force लगाएंगे और जब body move कर रही है तो उस time पर कौन सा friction आता है kinetic force of friction kinetic force of friction यहाँ पर निचे भी दिखा सकते हो kinetic force of friction को यहाँ पर अच्छे से दिख जाएगा इसलिए हमने इसको उपर represent कर दिया बस actual में यह force of friction यहाँ पर लग रहा है इसके tangent surface के tangent पर तो अब हम force लगा रहे और kinetic friction opposite direction में तो हमें क्या करना पड़ेगा work done करना है मतलब force लगा रहे और body के अंदर movement भी हो गई हमने force भी लगाया और body में माल लिया movement होई ass displacement से body अपनी original position से कुछ आगे चली गई कितनी displacement की उसने ass displacement की तो इसका मतलब हमने उसके उपर क्या किया work done क्या work done का formula क्या होता force multiply by displacement तो यहाँ पर हम इस body पर work done करें किसके against करें friction के against अगर यहाँ पर यह friction नहीं होता तो हमें इतना work done करने के जुरूती नहीं पड़ती अगर कोई smooth surface होता बिल्कुल smooth वहाँ पर हमें किसी चीज़ को अगर slide करवाना है या तो उसको pull करना या push करना तो उसको हम थोड़े सा easily कर सकते हैं बट अगर वही pull और push हमें किसी भी object को बहुती rough surface पर करवाना पड़ जाए तो rough surface पर हमें क्या करना पड़ेगा बहुत ज़्यादा force लगाना पड़ेगा बहुत ज़्यादा force क्योंकि वहाँ पर friction ज़्यादा होगा इसलिए जो यह work done है किसके against कर रहे हैं friction के against कर रहे हैं तो work done निकालेंगे हम तो यहाँ पर लिखेंगे work done is equal to force into displacement और अगर हम जो work done है वह friction के against कर रहे हैं तो इसके बजाए हम यहाँ पर यह लिख सकते हैं F के multiply by S क्योंकि जो work done किया वह friction के against किया इसलिए हमने कर दिया यहाँ पर FK अब हमें बता है FK directly proportional होता है normal reaction के और FK जब हम proportionality constant अटाएंगे तो kinetic friction है तो coefficient of kinetic friction आजाएगा mu के r r की जगे क्या आएगा r is equal to mg तो FK की value को हम work done में put करेंगे यहाँ पर हम लिखेंगे work done against work done against force of friction work done against force of friction is कितना होगा W is equal to FK की जगे आएगा mu के mg s तो इतना हम जब हमें जब से किसी भी floor के उपर किसी भी surface पर जब एक block रखा हुआ है जिसका mass कितना M है तो हम अगर उस body को S distance से move करना चाहते हैं उस body में S displacement लेकर आते हैं तो उसके लिए हमें W amount of work done करना पड़ेगा तो यह था work done अब हम देखते हैं next topic next हमें निकालना work done in moving a body अब on a rough inclined plane अब यह body है अगर हम इसको as it is रख देंगे तो तो यह downward में जाएगी इसके weight के component की वज़े से जैसा कि हमने first topic में देखा था अब इस body को हमें उपर की तरफ लेकर जाना मतलब इस body में जो acceleration होना चाहिए वो उपर होना चाहिए उपर की तरफ लेकर जाने तो इस उपर की तरफ लेकर जाने में हमें कौन-कौन से forces को overcome करना पड़ेगा यह देखना है तो इस body का जो weight होगा वो कहां पर जाएगा component बनाया mg sin theta यह हो गया mg sin theta और surface ने inclined surface ने इसको normal reaction दी जो किसके equal होगी r के equal यहाँ पर r किसके equal होगा mg cos theta तो यहाँ पर r is equal to हो गया mg cos theta अब देखो अगर हम इस body के उपर अपनी तरफ से कोई भी force नहीं लगाते हैं कोई भी force हमनी इस body पर नहीं लगा है तो weight के वज़े से body downward में जाएगी और force of friction आ गया इसका upward direction में ठीक है बट अब इस case में हम क्या कर रहे हैं हम इसके उपर force लगा रहे हैं हम work done कर रहे हैं work done मतलब हम खुद force लगा रहे हैं इस body को यहाँ से पकड कर खिचेंगे उपर की तरफ तो यहाँ पर F क्या हो गया applied force applied force इस body पर जो हमने force लगा है वो है F अब हमें बता है कि force of friction जैसे हमने force लगा यह body उपर की तरफ जाएगी तो friction होगा निचे की तरफ क्योंकि जो force of friction होता है वो applied force से opposite direction में होगा अगर applied force की value इस तरफ है हम force इस तरफ लगा रहे तो friction हमेशा उससे opposite direction में act करेगा इसलिए अब की बार जो friction आ गया वो आ गया इसका downward direction में यह हो गया force force of friction F force of friction हमेशा applied force से opposite direction में लगेगा तो अब हमें देखना है कि इस body के अंदर acceleration होगा upward direction में क्यूं होगा क्योंकि हम तो खुद ही कर रहे है हमने जो work done किया वो इसलिए तो किया था कि body उपर की तरफ move करे यहाँ पे जो हमने force लगा वो इतना लगाना पड़ेगा कि इन दोनों component को overcome कर जाए क्योंकि mg sin theta और जो force of friction दोनों इस body को नीचे लेकर आना जाते हैं और हम लेकर जाना चाते हैं उस body को उपर की तरफ तो मतलब हम जो force लगाएंगे f वो greater than होना चाहिए कि इस से mg sin theta से plus f दोनों से greater than बोल सकते हो या equal बोल सकते हो तो यहाँ पे जो applied force होगा वो इन दोनों force से greater होगा तो अभी तो इसके अंदर क्या आएगा acceleration आएगा अब कितना greater होगा इस component से तो अब हम देखते कि इसके अंदर जो acceleration आया वो कितना होगा तो सबसे पहले हम इसके उपर देखेंगे कि net force f on body is कितना होगा f is equal to होगा mg sin theta plus force of friction यह जो force हमने apply किया वो इन दोनों के equal तो होना ही चाहिए अब यहां से जो force हम apply कर रहें उसकी वज़े से इस body में जिसका mass है m कितना acceleration आगया a तो f की जगे हम put कर देंगे m a यहां पे आएगा mg sin theta plus f f की जगे हम क्या put कर सकते है f हमें बता directly proportional to होगा r proportionality का symbol हटाएंगे तो kinetic friction आएगा r और r की जगे हम क्या put करेंगे mg cos theta तो put करो mu के mg cos theta दोनों side से m से m cancel तो यहां पे acceleration की value आ गई g को मन निकालो sin theta plus mu के cos theta तो जब हम इस body के उपर उपर की तरफ लेकर जाने के लिए हमने force लगाया इसके उपर f तो हमें यहां पे कितना work done करना पड़ेगा यह निकालना acceleration तो होगे यह कि इस body के अंदर इतना acceleration होगा और जब हम इस body को उपर की तरफ लेकर जाएंगे but work done कितना होगा work done हमें कितना work done करना पड़ेगा work done का formula होगा force into displacement force का formula है mass into acceleration or displacement जो इस body को जितनी distance तक हम उपर लेकर गए है तो यहां पर work done is equal to w m as it is acceleration की value हम निकाल चुके यह वाली तो कितने आ जाएगी mg sin theta plus mu k cos theta और यहां पर s as it is तो यह आ गया work done की value कि इस body को अगर हम उपर की तरफ move करवाना चाहते हैं तो यहां पर हमें क्या करना पड़ेगा इसके उपर इतना work done हमें करना पड़ेगा इतनी amount में और हमें क्या निकालना था work done ही तो निकालना था यहां पर तो यह इसका work done आ जाएगा झाल